आज हम हिस्ट्री का chapter the rise of nationalism in Europe को देखते हैं। इस चैप्टर का जो टॉपिक आज हम डिस्कस करेंगे वो है physical location of earlier Europe in eighteenth century. तो यहाँ पर हम जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं वो है physical physical location of Europe in eighteenth century. इस पूरे चैप्टर में हमारा जो मेन फोकस है वो इस बात पर है कि यूरोप जो एटीन्थ सेंचुरी में बिल्कुल डिवाइड था, बिखरा हुआ था, बहुत सारे राजा जो थे वो रूल कर रहे थे, वो जो रूलर थे, वो जो किंग थे, वो जो एम्पायर थे, उन्होंने यूरोप को बहुत बहुत सारे पार्ट में डिवाइड किया हुआ था। ऐसा यूरोप जो एटीन्थ सेंचुरी में था, ऐसे यूरोप को किस तरह से यूनाइट करके कंट्री में कन्वर्ट किया गया और जो आज हम जैसा यूरोप देखते हैं, ये आज जैसा यूरोप हमें किस तरह से मिला। तो यहाँ पर हम उस नेशनलिज्म की बात करेंगे जो कि एटीन्थ सेंचुरी के बाद जनरेट हुई थी, क्योंकि एटीन्थ सेंचुरी तक तो यूरोप बहुत ज़्यादा पार्ट में डिवाइड था। अब बात ये आती है कि यूरोप की जो Physical location eighteenth century में थी वो बहुत ज़्यादा बिखरी हुई थी, पूरा यूरोप बिखरा हुआ था। ये जो पार्ट में डिवाइड था, इन पार्ट्स को उस समय यूरोप में या तो किंगडम बोलते थे, या डचेस बोलते थे, या कैंटन्स बोलते थे। तो यूरोप जो था वो सौ से भी ज़्यादा कैंटन्स में, डचेस में या फिर किंगडम में बटा हुआ था। ऐसे बटे हुए यूरोप में किस तरह से नेशनलिज्म की फीलिंग्स क्रिएट हुई, किस तरह से लोगों ने यूनाइट होने के लिए सोचा और किस तरह से उन्होंने यूरोप में कंट्री को सेटअप किया, बस यही ट्रेवलिंग हम पूरे इस चैप्टर में अपना फोकस करेंगे। लेकिन इस पर्टिकुलर टॉपिक में हम जो रीड कर रहे हैं, जो हम एक्सप्लेन कर रहे हैं, वो है Physical लोकेशन यूरोप में एटीन सेंचुरी में कैसी थी। तो यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको ये बताते हैं कि एटीन्थ सेंचुरी में इस तरह के एम्पायर बहुत ज़्यादा थे और ये एम्पायर जो अभी हम ले रहे हैं इसका नाम था Habsberg.
Habsburg empire. Okay, जैसा ये Habsberg empire था, इस तरह से बहुत सारे एम्पायर यूरोप में लगातार अपने आप को रूल कर रहे थे, अपनी आइडेंटिटी को, अपनी कल्चर को, अपने आइडियाज को किसी से शेयर नहीं करते थे। हर एम्पायर, हर किंगडम का अपना एक एथनिक ग्रुप होता था और हर एम्पायर को एक पर्टिकुलर मोनार्क जो था वो कंट्रोल करता था। तो इस तरह हर एम्पायर में रहने वाले जो लोग होते थे उनके आइडियाज, उनके वैल्यूज, उनके ट्रेडिशनल, उनकी कस्टम, कल्चर सब कुछ दूसरे एम्पायर से डिफरेंट होती थी। ठीक है, तो हम एज अ एग्जाम्पल ले रहे हैं किसको, Habsberg empire को। अब Habsberg empire में कौन-कौन से ऐसे एरिया थे जो इसमें इंक्लूड माने जाते थे, तो उसमें अगर हम बात करें तो फर्स्ट आएगा ऑस्ट्रिया, दूसरा जो एक पार्ट था वो था हंगरी, थर्ड जो पार्ट था वो था अल्पाइन पार्ट, ठीक है, फोर्थ जो पार्ट था वो था लोम्बार्डी। इसके बाद हम बात करेंगे फिफ्थ की, तो फिफ्थ था वेनेशिया, वेनेशिया, और लास्ट जो पार्ट था वो था गैलेशिया। तो हमने देखा Habsberg empire, Habsberg empire के अंदर कितने सारे पार्ट या कितने सारा एरिया इंक्लूडेड था। यहाँ पर हमने बात करी है ऑस्ट्रिया की, हंगरी की, अल्पाइन पार्ट की, लोम्बार्डी की, वेनेशिया की और गैलेशिया की। ये आप अच्छे से अपने माइंड में फीड कर लेना कि इस एम्पायर के अंडर में हम इतने सारे पार्ट को काउंट करते हैं। अब यहाँ पर जैसा कि मैंने कहा कि हर एम्पायर की अपनी लैंग्वेज होती थी, अपनी कल्चर और, और अपने एथनिक ग्रुप होते थे। उसी तरह से इस एम्पायर में जो आपने ये सिक्स रीजन देखे हैं, ये सिक्स पार्ट की अपने अपने ग्रुप होते थे और अपनी अपनी लैंग्वेज हुआ करती थी। लैंग्वेज, कल्चर ये आपस में शेयर नहीं करते थे। कभी-कभी इनमें आपस में डिस्प्यूट्स भी हो जाता था, कॉन्फ्लिक्ट भी हो जाती थी, लेकिन इन सबके ऊपर सिर्फ एक, एक जो पर्सन रूल करता था जिसका ऑर्डर ये सारे के सारे मानते थे, वो था Habsberg empire का रूरल। तो यहाँ पर ये जो रूलर था, ये जो एम्परर था, इसके नाम पर सब एक हो जाते थे, अदरवाइज ये आपस में लड़ते भी थे और कभी-कभी इनके बीच में हेल्प या कोऑर्डिनेशन भी देखने को मिलता था।
अब हम बहुत शॉर्टली इनकी लैंग्वेज के बारे में बोल देते हैं। अगर हम ऑस्ट्रिया की बात करें तो यहाँ पर जर्मनी बोली जाती थी। यदि हम हंगरी की बात करें तो यहाँ पर मैग्यार बोली जाती थी। कौन सी लैंग्वेज? मैग्यार। इसके बाद हम बात करेंगे लोम्बार्डी की, तो लोम्बार्डी में और वेनेशिया में, तो लोम्बार्डी और वेनेशिया में एक ही लैंग्वेज बोली जाती थी, वो थी इटालियन। गैलेशिया में बोली जाती थी पॉलिश लैंग्वेज, और ये पॉलिश लैंग्वेज कौन बोलता था? जो गैलेशिया के अमीर लोग होते थे, जो रिच पीपल होते थे, वो बोलते थे पॉलिश। इसके बाद बचा हमारा अल्पाइन रीजन। अगर हम अल्पाइन रीजन की बात करें तो अल्पाइन पार्ट में तीन पार्ट इंक्लूड होते थे, और ये तीन पार्ट थे, एक टिरोल, एक सुडेनलैंड और एक बोहेमिया। फिर वापस रिपीट कर रही हूं, एक है टिरोल, एक है सुडेनलैंड और एक है बोहेमिया। तो यानी इन तीनों को अलग-अलग नाम बोलकर अगर हम अल्पाइन पार्ट की बात करें तो अल्पाइन का मतलब ही ये है कि हम टिरोल की, सुडेनलैंड की और बोहेमिया की बात कर रहे हैं। तो अल्पाइन पार्ट में जर्मनी बोली जाती थी, और वो भी कौन बोलता था? जो रिच लोग होते थे। तो ध्यान रखना है, गैलेशिया और अल्पाइन में रिच लोगों की लैंग्वेज को बताया गया है, यहाँ पर पॉलिश और यहाँ पर जर्मनी। ऑस्ट्रिया में जर्मनी, हंगरी में मैग्यार, वेनेशिया और लोम्बार्डी में क्या बोली जाती थी? इटालियन। ये चीज आपको लर्न करनी है। तो इस तरह से जो एम्पायर होते थे उस समय के, काफी सारे पार्ट को इंक्लूड करके बनाए जाते थे, उस पर एक राजा रूल करता था। इस तरह के जो एम्पायर थे वहां पर सौ से ज्यादा थे। तो जो यूरोप में जो राजा भी थे वो भी कितने होंगे? सौ से ज्यादा होंगे। अब हम बात करेंगे यहीं पर, यानी इसी Habsberg empire में एथनिक ग्रुप में जो पीजेंट्री थे, यानी जो पीजेंट लोग थे Habsberg empire के, ये Habsberg empire के किन किन डायरेक्शन में रहते थे। तो हम यहाँ पर देखते हैं peasantry, peasantry group in Habsburg. Okay, तो Habsberg empire में जो पीजेंट्री लोग होते थे, जो पीजेंट होते थे, वो हमेशा ज्यादा होंगे, मेजोरिटी में होंगे। तो वो Habsberg empire के कौन-कौन से डायरेक्शन में थे? अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो ये Habsberg empire का ईस्ट था, ये वेस्ट था, ये नॉर्थ था और ये साउथ था। तो अगर हम Habsberg empire के ईस्ट में जाए तो हमें यहाँ पर जो पीजेंट मिलेंगे उन्हें बोला जाता था Romans.
ठीक है, उन्हें क्या बोला जाता था? Romans. अब हम नॉर्थ में चलते हैं। Habsberg empire के नॉर्थ में जो पीजेंट मिलते थे उन्हें बोला जाता था Bohemians. ठीक है, क्या बोलते थे? Bohemians. और दूसरा एक और नाम था नॉर्थ के पीजेंट के लिए, वो नाम था स्लोवॉक्स। ठीक है, वो थे स्लोवॉक्स, यानी Habsberg empire के नॉर्थ में जो पीजेंट मिलते थे उन्हें या तो Bohemians बोलते थे या फिर स्लोवॉक्स बोलते थे, लेकिन ईस्ट में जो रहते थे उन्हें Romans बोलते थे। अब आता है नंबर साउथ का, तो साउथ में जो पीजेंट रहते थे उन्हें बोला जाता था क्रियोट्स, और दूसरा नाम भी यहाँ पर था, वो था स्लेवेंस। ठीक है, तो ये है Slovenes. अब आपको ध्यान रखना है, जो मैंने अंडरलाइन करी है, इन पीजेंट के नाम आपको इसलिए अच्छे से लर्न करने हैं क्योंकि क्योंकि उन पीजेंट के साथ आपको प्लेस भी लर्न करना है, जो कि ईस्ट में Romans के लिए ट्रांसिल्वेनिया प्लेस है, तो Slovenes के लिए साउथ में कॉर्निओला प्लेस यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो यहाँ पर हमें ये ध्यान रखना है स्पेशली कि Habsberg empire में जो peasantry group रहते थे, जो मजदूर लोग रहते थे, वो ईस्ट में Romans के नाम से पॉपुलर थे और वो जिस एरिया में रहते थे उसे बोलते थे ट्रांसिल्वेनिया। साउथ में जो मजदूर रहते थे, जो पीजेंट रहते थे, उन्हें क्रोट्स बोलते थे और Slovenes बोलते थे। लेकिन जहां पर ये Slovenes रहते थे उस एरिया को कॉर्नियोला बोला जाता था। लेकिन नॉर्थ में जो पीजेंट मिलते थे, जो वहां पर रहते थे, उन्हें बोला जाता था या तो Bohemians और या फिर स्लोवॉक्स। तो ये चीज आपको अच्छे से लर्न करनी है। इसके बाद हम आगे चलते हैं। आगे हम देखते हैं कि उस समय एम्पायर में कौन-कौन सी क्लास जो होती थी वो यहाँ पर एग्जिस्ट रहती थी। तो यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि next physical location ही हम देख रहे हैं, इसमें Habsberg empire को ही हम देख रहे हैं, इसमें हमने peasantry group देखा है। अब हम यहाँ पर बात करेंगे aristo aristocracy, aristocracy and new middle class, New middle class. तो यहाँ पर हमें इस चीज को अच्छे से देखना है कि हर एम्पायर में दो तरह की क्लास मिलती थी। एक तो एरिस्टोक्रेसी, लेकिन दूसरी middle class की बात नहीं कर रहे हैं हम, दूसरी बात कर रहे हैं वो थे पुअर, यानी जो पीजेंट होते थे वो क्लास। दो ही क्लास हर एम्पायर में मिलती थी, एक एरिस्टोक्रेसी यानी जो रिच लोग होते थे, दूसरे पुअर लोग। पुअर कौन होते थे? जो पीजेंट्स होते थे। ये दो क्लास ही हर एक एम्पायर में मिलती थी। Middle class की बात हम बाद में करेंगे, पहले हम बात कर लेते हैं एरिस्टोक्रेसी की। अब बात करते हैं रिच लोगों की। तो इस एम्पायर में या हर एम्पायर में जो भी रिचेस्ट लोग होते थे उनकी तीन फीचर्स होती थी। एक तो उनके पास में सोसाइटी में पूरा स्टेटस रहता था, उनको एक रिस्पेक्टेड पोस्ट मिली होती थी, उनके पास में हर तरह की वेल्थ, वेल्थ को यूज करते थे और साथ-साथ वो पॉलिटिकल पावर को भी यूज करते थे। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि ये जो क्लास थी ये सोशली और पॉलिटिकली दोनों ही तरह की डोमिनेंट क्लास हुआ करती थी, क्योंकि जितने भी रिच लोग थे ये रूल, जो रूलर होता था उसके बहुत क्लोज में होते थे, इसलिए उनको हर तरह की पावर जो दी जाती थी वो रूलर के थ्रू ही मिलती थी। तो इस तरह ये एक बहुत ही ज्यादा डोमिनेंट क्लास थी सोसाइटी में भी और पॉलिटिकल भी। सेकंड जो इसकी फीचर्स है वो ये है कि इनकी जो लाइफ होती थी, सारे रिच लोगों की जो लाइफ होती थी कॉमनली वो बिल्कुल सेम होती थी। उनकी कॉमन वे ऑफ लाइफ के जो मेथड्स होते थे लाइक मैरिज या लैंग्वेज या ट्रेडिशन, कस्टम, फेस्टिवल, ये सब कुछ इनके सेम होते थे। अगर हम लैंग्वेज की बात करें तो ये फ्रेंच बोलना ज्यादा पसंद करते थे, जितने भी रिचेस्ट होते थे वो फ्रेंच लैंग्वेज को ही फॉलो करते थे। इसके बाद इनकी जो मैरिजेस वगैरह, रिलेशन वगैरह, फेस्टिवल वगैरह, ये आपस में ही सेलिब्रेट करते थे। इसके बाद तीसरी फीचर्स की यदि मैं बात करूँ तो यहाँ पर ये आएगा, जितने भी रिच लोग थे ये बहुत कम थे, it means इनकी क्वांटिटी बहुत कम थी, इनका बहुत स्मॉल ग्रुप होता था, लेकिन इनके पास में बहुत ज्यादा प्रॉपर्टी और रिसोर्स होते थे। तो आप ये कह सकते हो कि हर एम्पायर में 10% लोग एरिस्टोक्रेसी होते थे, लेकिन इनके पास 90% रिसोर्स की ऑनरशिप मानी जाती थी। तो हमने एरिस्टोक्रेसी की तीन फीचर्स को डिस्कस किया है और ये बहुत ऑब्वियस फीचर्स है, ये सबको पता रहती है कि रिच लोग उस तरह से किस तरह से पावर को एंजॉय करते थे।
अब हम बात करते हैं peasantry की, यानी जो पुअर थे। जो पुअर थे वो इनके अंडर में ही काम करते थे। अगर हम इनकी फीचर्स की बात करें तो इनका इकोनॉमिक स्टेटस बहुत ही ज्यादा लो रहता था। दूसरा, इनके पास में कोई राइट्स नहीं होते थे, चाहे राइट्स हम सोसाइटी यानी सोशल की बात करें या पॉलिटिकली बात करें, इनको किसी तरह के कोई राइट्स नहीं मिलते थे। और तीसरी चीज, ये काउंटिंग में मेजोरिटी में रहते थे, मीन्स इनकी मेजोरिटी होती थी, ये माइनर नहीं थे। ये इनकी तीन फीचर्स मानी जाएगी। अब हम बात करते हैं यूरोप में। यहाँ पर हम बात यूरोप की कर रहे हैं कि यूरोप के हर एम्पायर में ये दो क्लास एग्जिस्ट रहती थी, दिखाई देती थी या अवेलेबल थी। इसकी तीन फीचर्स हो गई, इसकी तीन फीचर्स होगी। अब हम बात करेंगे यूरोप के डायरेक्शन की। अगर हम यूरोप के डायरेक्शन की बात करें तो यूरोप के वेस्ट में, स्पेशली वेस्ट में जो पीजेंट मिलते थे वो या तो टेनेंट, उस पर रेंट पर अपना एक लैंड लेते थे और उस पर क्या करते थे, एग्रीकल्चर करते थे। तो इस तरह से वेस्ट में जो peasantry थी वो टेनेंट्स पर काम करती थी और जो भी छोटे मोटे प्लॉट्स थे उनके ऑनर जो थे वो बहुत स्मॉल थे। तो it means यहाँ पर peasantry का जो ग्रुप था वो ज्यादा नहीं था, बहुत छोटे प्लॉट में ये वेस्ट का पार्ट डिवाइड था। तो वेस्ट का जो ईस्टर्न पार्ट था, ईस्टर्न और जो सेंट्रल पार्ट था, वहाँ पर बड़े-बड़े स्टेट मिलते थे। किस चीज के? लैंड के। बड़ी-बड़ी एग्रीकल्चर होती थी और एग्रीकल्चर किसके थ्रू होती थी ये हमें देखना है। वो होते थे सर्फ्स, यानी जो सर्फडम होते हैं, भूमि के दास होते हैं, जिनको कि ऑनर एक एग्रीमेंट के थ्रू अपनी लैंड का गुलाम बना लेती थी और वो उस लैंड को छोड़कर कभी नहीं जा सकता था क्योंकि उसने एग्रीमेंट साइन किया हुआ है। उसके आगे की जनरेशन टू जनरेशन ये स्लेवगिरी जो थी वो चलती रहती थी और वो लैंड पर काम करते रहते थे, उन्हीं को ही बोला जाता था सर्फडम। तो इस तरह से हमने देखा कि हर एम्पायर में दो क्लास हुआ करती थी, रिच और पुअर। रिच की तीन फीचर्स आपको लर्न करनी है, पुअर की तीन फीचर्स लर्न करनी है। यूरोप में वेस्ट में जो लैंड थी जिसपे एग्रीकल्चर होती थी वो लैंड बहुत छोटी होती थी, मीन्स एरिया वाइज बहुत छोटी होती थी। ज्यादातर उस पर जो एग्रीकल्चर पीजेंट करते थे वो रेंट पर करते थे। लेकिन यूरोप का जो ईस्टर्न और सेंट्रल पार्ट था वहाँ पर एग्रीकल्चर का जो लैंड थी वो बहुत बड़ी-बड़ी होती थी, बड़े-बड़े स्टेट्स होते थे और उसके ऊपर जो एग्रीकल्चर लोग करते थे वो मेनली किससे किए करवाई जाती थी, सर्फ से। सर्फ कौन होते थे? ये एक लैंड के स्लेव होते थे जो एग्रीमेंट के थ्रू लैंड की गुलामी करने के लिए बाउंड होते थे। क्लियर? अब हम आते हैं अपनी middle class पर।
ये middle class जो थी, इसी middle class ने यूरोप में Nationalism को क्रिएट किया। इस तरह की सिचुएशन के बीच में यही middle class थी जिसने लोगों को अवेयर किया, जिसने बताया कि इस तरह के एम्पायर हमें एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, इस तरह के एम्पायर कभी भी यूरोप को एक नहीं होने देंगे, इस तरह के एम्पायर आपस में जो डिस्प्यूट है उनको और ज्यादा एनकरेज करेंगे। अगर यूरोप में सही तरीके से काम चलाना है तो हमें सबसे पहले यूरोप को यूनाइट करना होगा, यूरोप में नेशन स्टेट बनाने होंगे जिसमें डेमोक्रेसी को फॉलो करना होगा ताकि हमें राइट्स मिले। तो ये वाली सारी चीज यूरोप में कौन सी क्लास ने क्रिएट की थी, वो थी न्यू middle class. अब हम इसकी बात करते हैं कि ये न्यू middle class generate कैसे हुई। एक्चुअली में ये जो न्यू middle class थी इसके जनरेट होने का सिर्फ एक रीजन था और वो था Industrialization. Industrialization जो यूरोप के ही एक कंट्री यूके में हुआ था, जिसको हमने अपने चैप्टर में अच्छे से पढ़ा है। सेवनटीन थर्टीज में फर्स्ट जो इंडस्ट्री लगी थी वो लगी थी यूके में। इंडस्ट्री लगते ही वर्कर की रिक्वायरमेंट शुरू हो गई थी। यहाँ पर जो वर्कर काम करते थे वो एजुकेटेड भी होते थे और अनएजुकेटेड भी होते थे, स्किल्ड भी होते थे, अनस्किल्ड भी होते थे। यही जो वर्कर्स थे, इन्हीं वर्कर्स को क्या बोला गया, middle class. तो ना इंडस्ट्रीज लगती, ना वर्कर काम करते, ना वर्कर्स को आ, मशीन चलाने के लिए एजुकेशन लेनी पड़ती, ना उन्हें एजुकेशन मिलती और ना उनके अंदर अवेयरनेस आती। तो यहाँ पर middle class ने पढ़ाई शुरू करी, एजुकेशन ली और वो समझने लगे कि यहाँ पर जो भी रूलर कर रहा है, यहाँ पर जो भी ये कॉन्फ्लिक्ट हो रही है, जो भी peasantry एक्सप्लॉइट हो रही है, ये सब कुछ गलत है और हमें अपने राइट्स के लिए आवाज उठानी चाहिए। ये सारी फीचर्स किसकी थी, middle class की। अब middle class ने अपने साथ जो पॉलिसी यूज करी उसको हमने बोला liberalism. ओके, तो जो ये middle class अपने साथ एक पॉलिसी को लेकर आई, उस पॉलिसी को बोला गया liberalism. और liberalism का मतलब होता है जो आदमी चेंजेबल हो, जहां जिस सिस्टम में चेंज है तो उसका मतलब है वो सिस्टम लिबरल है, वो सिस्टम कंजर्वेटिव नहीं है। तो कंजर्वेटिव के जस्ट अपोजिट कौन सा टर्म यूज होगा, लिबरल का। अब liberalism में यानी middle class ने liberalism के अंडर में कौन कौन सी बातें पूरे यूरोप को बताई और पूरे यूरोप में इन बातों को प्रोपागेट किया गया। सबसे पहले उन्होंने liberalism में बात करी फ्रीडम की। फ्रीडम हर तरह से मिलनी चाहिए, स्पीच की फ्रीडम, एसोसिएशन बनाने की फ्रीडम, अपनी बात अपने एक्सप्रेशन को रखने की फ्रीडम। ये फ्रीडम जो थी ये middle class की पहली डिमांड थी। दूसरी डिमांड क्या थी? दूसरी डिमांड उनकी थी इलेक्शन। ओके, इलेक्शन का मतलब है वो चाहते थे गवर्नमेंट जो बने वो रिप्रेजेंटेटिव बने। अगर गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव बनेगी तो इलेक्शन होंगे, अगर इलेक्शन होंगे तो वो कौन से सिस्टम को फेवर कर रहे हैं? वो कर रहे हैं डेमोक्रेसी को। ठीक है, नेक्स्ट liberalism का क्या मतलब था? इसमें end of, end of privilege. Privilege क्या होते थे? प्रिविलेज वो बेनिफिट होते थे, वो, आ, टाइटल्स होते थे जो रिच को दिए जाते थे, यानी जो एरिस्टोक्रेसी को मिलते थे। ऐसे प्रिविलेज को रोकने की डिमांड middle class ने उठाई और उन्होंने ये सारी चीजें किसके अंडर में करी? liberalism के अंडर में। नेक्स्ट जो उनकी डिमांड थी या liberalism का नेक्स्ट जो प्रिंसिपल था वो था protect, protect for private property. Private property को ये फेवर करते थे और इनके अनुसार अगर किसी के पास अपनी प्रॉपर्टी है तो कोई उसको स्नैच नहीं कर सकता। नेक्स्ट इनकी जो डिमांड थी वो डिमांड थी equality, equality before law, means कानून के सामने सभी क्या है? समान है। तो कानून अगर है तो उसके लिए चाहे रूलर हो, चाहे पीजेंट हो और चाहे एरिस्टोक्रेसी हो, तीनों ही क्या है? इक्वल है। लेकिन यहाँ पर एक बात सोचने की ये थी कि middle class ने अपने liberalism में इक्वलिटी बिफोर लॉ में किस चीज को इंक्लूड नहीं किया, वो था right to vote for women. ये चीज एक अलग थी जो middle class को कभी गलत नहीं लगी। वो कहते थे कि विमेन को राइट, अपना जो वोट का राइट है वो नहीं मिलना चाहिए, और अगर उन्हें वोट का राइट नहीं भी मिल रहा है तो भी इक्वलिटी बिफोर लॉ कंट्री में सेटअप है। ओके, तो यहाँ पर liberalism में ये भी एक डिमांड उनकी मानी गई थी। और लास्ट उनकी जो डिमांड थी वो थी इकोनॉमिक, इकोनॉमिक liberalism. अभी इकोनॉमिक liberalism क्या था? इसमें middle class की मेन डिमांड ये थी कि कितने भी स्टेट हो, कितने भी एम्पायर हो, वहाँ पर ट्रेडिंग करने के जो वेट और मेजर के यानी करेंसी सब कुछ इक्वल होनी चाहिए, एक होनी चाहिए। तो यहाँ पर अलग-अलग करेंसी, अलग-अलग वेट और मेजर के जो मेथड यूज हो रहे थे पूरे यूरोप में, उस वेट और मेजर के अलग-अलग मेथड को रिमूव करना, अलग-अलग करेंसी को रिमूव करना, ये middle class की मेन डिमांड मानी गई थी। क्योंकि अगर इकोनॉमी में हमने चेंज नहीं करा, इकोनॉमी को यदि हमने लिबरल नहीं किया, तो कभी भी यूरोप यूनाइट नहीं हो सकता, ऐसा मानना था middle class का। इसलिए middle class जब जनरेट हुई तो उन्होंने अपनी एक पॉलिसी आ, मतलब एक पॉलिसी इंट्रोड्यूस करी। इस पॉलिसी का नाम था liberalism. Liberalism ये सारी चीजें इंक्लूड मानी जाती है जिसमें फ्रीडम है, जिसमें डेमोक्रेसी है, जिसमें बेनिफिट्स को रिमूव करना है, जिसमें प्राइवेट प्रॉपर्टी को फेवर करना है, जिसमें इक्वलिटी बिफोर लॉ है but without right to vote for women. और इसके बाद लास्ट वो पूरे यूरोप की इकोनॉमी को एक करना चाहते थे, एक सिविल कोड में देखना चाहते थे। वो चाहते थे यूरोप की एक करेंसी हो, एक वेट हो और एक ही मेजर हो। उस समय हर छोटे छोटे एम्पायर की करेंसी अलग अलग हुआ करती थी। हर एम्पायर में ट्रेडिंग के थ्रू वेट अलग अलग नापा जाता था। हर चीज को अलग तरीके से आ, मतलब नापा तोला जाता था, जिससे कि बिजनेस करना बहुत मुश्किल था। और इससे यूरोप में जो यूनिफिकेशन है उसमें भी काफी बैरियर्स एनकरेज हो रहा था। तो आज हमने अपने ये पूरा टॉपिक जो हमने डिस्कस करा है, जिसमें है Physical लोकेशन, जिसमें हमने देखा as a example Habsburg empire. Habsburg empire में जो peasantry ग्रुप था और इसके साथ ही हर एम्पायर में दो क्लास, तीसरी क्लास बाद में जनरेट हुई थी due to Industrialization. Middle class की मेन पॉलिसी liberalism था, जिसमें हम इन बातों को डिस्कस किया था।